Hello friends, welcome back to my channel Yasmeen's kitchen hub. आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी पंद्रह मिनट में बनने वाली रसीली kurkuri jalebi बनाने की रेसिपी। इसे बनाने के लिए हमें ना ही कोई फर्मेंटेशन, ना ही घंटों मेहनत करने की ज़रूरत है। बहुत ही कम मेहनत में हमारी ये मज़ेदार सी kurkuri jalebi बनकर रेडी हो जाएंगी। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इन मज़ेदार सी जलेबियों को बनाकर रेडी करेंगे। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। ये देखिए कितनी ज़्यादा kurkuri और रसीली हमारी jalebi बनकर रेडी हुई है। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इन्हें बनाकर रेडी करेंगे। मिक्सिंग बाउल में हम ऐड करेंगे एक कप मैदा। मैदा आप छान कर ही इस्तेमाल करें। jalebi को खस्ता और कुरकुरा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून चावल का आटा। अगर आपके पास है तो आप ऐड कर दीजिए, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। बिना चावल का आटा ऐड किए भी आपकी jalebi खस्ता और kurkuri बनकर रेडी होंगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून दही। सभी चीज़ों को अच्छे से साफ़ कर लिया कीजिए ताकि कोई भी चीज़ ज़ाया ना हो। इसी के साथ में हम इसमें two tablespoon cooking oil add करेंगे। सिर्फ दही और कुकिंग ऑयल से ही हमारी jalebi खस्ता और करारी बनकर रेडी हो जाएंगी। लेकिन अगर आप इसमें चावल का आटा ऐड करेंगे तो उससे आपकी jalebi एक्स्ट्रा kurkuri और खस्ता बनकर रेडी होंगी। सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका प्यारा सा मिक्स बनाकर रेडी कर लेंगे। पानी मैं यहाँ पर रूम टेम्परेचर पर इस्तेमाल कर रही हूँ। प्यारा सा हमारा मिक्स बनकर रेडी हो चुका है। इसमें बिल्कुल भी गुठली नहीं है। ये देखिए, आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं। इसी तरह की हमें इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए थी। बिल्कुल परफेक्ट हमारा jalebi का मिक्स बनकर रेडी हुआ है। इसे बनाने के लिए हमने एक कप पानी लिया था, जिसमें से हमारा चार से पाँच टेबल स्पून पानी बच चुका है। अब हम इस स्पून को अच्छे से साफ़ कर लेंगे और इसे हम कवर कर कर दस मिनट के लिए रख देंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। पैन में हम ऐड करेंगे दो कप चीनी। मैं यहाँ पर मेजरिंग कप का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप नॉर्मली कोई भी एक कप सेट कर लीजिए, उस हिसाब से सभी चीज़ें मेजर कर लीजिए। जिस कप से हमने चीनी ली थी उसी कप से हम इसमें एक कप पानी ऐड कर देंगे। मैंने दो कप चीनी ली थी तो उसके लिए हमें यहाँ पर एक कप पानी ऐड करना है। चीनी का हाफ हमें इसमें पानी ऐड करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा फूड कलर। आप इसमें अपनी पसंद का कोई भी फूड कलर ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें येलो फूड कलर ऐड कर रही हूँ। चीनी में हम एक बॉईल आने तक पका लेंगे, ये जब तक हमारी चीनी मेल्ट नहीं हो जाती। ये देखिए, चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हम चाशनी को चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए, चार से पाँच मिनट के बाद चाशनी हमारी रेडी हो चुकी है। इसकी हमें कोई एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, इसकी हमें थोड़ी चिपचिपी चाशनी बनानी है। ये देखिए, चाशनी हमारी दोनों उंगलियों के बीच में चिपक रही है, तो चाशनी हमारी बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी हो चुकी है। इस पॉइंट पर हम इसमें one tablespoon lemon juice add कर देंगे। लेमन जूस ऐड करने से चाशनी में अच्छी शाइन आती है। चाशनी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे।
मिक्स को रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं। इस पॉइंट पर हम इसमें ऐड करेंगे one four teaspoon baking soda. मैं यहाँ पर बेकिंग सोडे का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप इसे पिंच से मेजर करेंगे तो मैंने यहाँ पर तकरीबन तीन पिंच के बराबर बेकिंग सोडा ऐड किया है। बेकिंग सोडा ऐड करने के बाद इसे हमने दो से तीन मिनट के लिए एक ही डायरेक्शन में अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इस तरह की कोई भी पोलोथीन ले लेंगे। आप चाहें तो आप यहाँ पर दूध वाली पोलोथीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
पोलोथीन।
पोलोथीन को हम इस तरह से कोने पे से पकड़ेंगे और इसे गिलास में सेट कर देंगे। ये देखिए, पोलोथीन को हमने अच्छे से सेट कर लिया है गिलास में। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जलेबी का बैटर जो हमने बनाकर रेडी किया था वो ऐड कर देंगे। ये देखिए, सभी बैटर हमने गिलास में ऐड कर दिया है। अब हम इस तरह से पोलोथीन को उठाएँगे और इसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम पोलोथीन को फोल्ड कर लेंगे। सभी बैटर को हमें एक जगह सेट कर लेना है। अब हम पोलोथीन की कटिंग कर लेंगे। जितनी पतली या मोटी आपको जलेबी पसंद है, आप यहाँ पर अपनी पसंद से इसकी कटिंग कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसे इतना मोटा कट कर कर रेडी किया है। चलते हैं जलेबी बनाने के प्रोसेस पर। ऑयल को मैंने पहले से ही गर्म कर कर रेडी कर लिया था। जैसे ही मैं इसमें जलेबी बनाकर रेडी कर रही हूँ, जलेबी हमारी एकदम ऊपर आ रही है। बस हमें ऑयल इतना ही गर्म चाहिए था। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। लो फ्लेम पर ही हमें जलेबी बनाकर रेडी करनी है। ये देखिए, इस तरह से हम इसे सर्किल में घुमाते हुए ऊपर की साइड लाकर हम इसे फोल्ड कर लेंगे। इस तरह से हम इसे सर्किल में घुमाएँगे और ऊपर की साइड लाकर फोल्ड कर लेंगे। जलेबी के आपको शेप की टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, बस आपकी जलेबी कुरकुरी और जूसी बननी चाहिए। ये देखिए, जलेबी हमारी एक साइड से गोल्डन हो चुकी है। अब हम इन्हें पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी हम इन्हें गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। जलेबी हमारी रेडी हो चुकी है। जलेबियों को हम उठाएँगे और इन्हें हम ऐड कर देंगे चाशनी में। यहाँ पर अगर आपको लगता है कि चाशनी आपकी ठंडी है तो आप इसे थोड़ा सा गर्म कर लीजिए, लेकिन मेरी चाशनी ठंडी नहीं हुई है क्योंकि मैंने इसे ढक कर रखा था। ये देखिए, सभी जलेबी हमने चाशनी में ऐड कर दी है। इसे हम एक से दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तब तक हम बचे हुए बैटर की भी जलेबी बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम इसे बीच से शुरू करेंगे और ऊपर लाकर हम इसे फोल्ड कर लेंगे। सभी जलेबियाँ हम इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेंगे। सभी जलेबी हमारी बनकर रेडी हो चुकी हैं। इनमें एक साइड से अच्छा गोल्डन कलर आ चुका है। अब हम इन्हें पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी हम इन्हें गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। जब तक हमारी जलेबी फ्राई हो रही हैं, तब तक हम पहले जो हमने जलेबी बनाकर चाशनी में ऐड की थी, उन्हें निकाल लेंगे। ये देखिए, जलेबियों ने अच्छे से चाशनी पी ली है। कुरकुरी और जूसी हमारी जलेबी बनकर रेडी हो चुकी हैं। अब हम इस चाशनी में ऐड कर देंगे फ्राई की हुई दूसरी जलेबी। ये देखिए, जलेबी में हमारी अच्छा कलर आ चुका है। इन्हें हम उठाएँगे और इन्हें हम ऐड कर देंगे चाशनी में। चाशनी में ऐड करने के बाद इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें हम दो से तीन मिनट के लिए चाशनी में ही छोड़ देंगे।
ये देखिए, दो से तीन मिनट के बाद जलेबियों ने अच्छे से चाशनी पी ली है। अब हम इन जलेबियों को निकाल लेंगे। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर क्या कीजिए, वो आपकी तरफ से इनाम होता है हमारे लिए। देखिए, सुपर टेस्टी और जूसी हमारी जलेबी बनकर रेडी हो चुकी है। मैं आपको एक जलेबी तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए, कितनी ज़्यादा क्रंची और जूसी हमारी जलेबी बनकर रेडी हुई है। आप एक बार मेरी इस रेसिपी से जलेबी ज़रूर बनाकर ट्राई करें। मैदा से हमारी तकरीबन एक किलो जलेबी बनकर रेडी हो चुकी हैं। आप एक बार मेरी इस रेसिपी से जलेबी ज़रूर बनाकर ट्राई करें। रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। ऐसी यूनिक रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।